गुद मॉर्णिंग इस्टॉएंट्स, पुड़ेस टॉपिक, आटिब्यूट्स आफ रो और कॉलम्स, आज के हम डिस्क्राइब परेंगे, रो और कॉलम्स के आटिब्यूट्स को डिस्क्राइब परेंगे, क्लास एर्थ B, English Medium, Subject Computer, Subject Teacher नेम इस उस्मान अली, रिचकर नेम इस गोविन सिंग, इंचार्ज नेम इस परेना पंडेगा, ओ स्वरी, अन्सुमाली, तोडेज थोट, इस नॉट फेट इन टक्नलोजी, इस शेट इन पीपल, या प्रद्विकी में विश्वास नहीं है, या लोगों में विश्वास, इस थोट सेज, स्टीब जॉब्स, इस थोट को किसने कहा, स्टीब जॉब्स ने कहा, ओके, तो हम क्या डिस्क्राइब करेंगे आज, attributes of row and column, row और column में कौन-कौन से attributes होते हैं, नमबर वन, attribute, align, left, right and center, particular किसी भी table के अंतरकत, अगर हमको क्या है, किसी भी content को, या किसी भी text, photo, video, किसी भी इसको हमको क्या align करना है, left, right and center, left, for left alignment of the cell, cell को left alignment में, अगर हमको set करना होता है, तो left alignment का हम use करते हैं, फिर उसके बाद में आता है, right, right में ले जाना है, तो right के लिए alignment, और center के लिए center, फिर उसके बाद में आता है, बीजी कलर, बीजी का फिल्फारम होता है background, अगर हमको कहा है background color, अगर हमको RGB red, green, blue, अगर हमको set करना होता है, तो यहांसे क्या है, bीजी कलर से हमसको set कर सकते हैं, to set the background color, background color को set करने के लिए, तो बाद जाना है, बॉर्डर कलर, अगर हम जो उने particular border लगाये हुआ है अगर उसको में color करना है, तो यहां क्या हम लगाएंगे border color, तो set the border color, अगर हमको set color करना है, तो यहां border color लगाएंगे, फिर आता है align, top, bottom, middle, अगर हमको किसी particular content को top के set करना है, cell के cell में, तो top लगाएंगे, bottom में करना है तो bottom लगाएंगे और middle में करना है तो middle लगाएंगे फिर उसके बाद में आता height and width equal n n क्या है number यहाँ पर्टिकुलर जहां भी हमको जितना भी हमको उसका number देना है कितनी उसकी height लगानी कितनी उसकी width लगानी है तो वो particular हम number यहाँ पे set करते हैं n बराबर यहाँ पे क्या होगा number जो भी हमें number set करना है वो यहाँ से हम particular set कर सकते हैं ओके फिर उसके बाद में क्या है लिखा n percent n percent means होता है कितना हम उसको percentage देना चाहते हैं n means number यहाँ पे हमने n बराबर 50 percent अगर हमको देना है तो यहाँ से हम क्या है n को define कर सकते हैं ओके thank you